Hello everyone, welcome to my kitchen cook with Sangita. Friends, आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ गणेश चतुर्थी स्पेशल रेसिपी। आज हम बनाने वाले हैं गणपति जी का पसंदीदा मोदक। एकदम डिफरेंट एंड टेस्टी मोदक बनाने वाली हूँ, chocolate lava modak, जो ऊपर से सॉफ्ट होगी और अंदर से मेल्टेड, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। चलिए फिर जल्दी से हम chocolate lava modak बनाना शुरू करते हैं। मोदक बनाने के लिए मैंने दो पैकेट मैरीगोल्ड बिस्किट लिए हैं। आप कोई भी बिस्किट ले सकते हैं। और मैंने इनको मिक्सी में डालकर पीस लिया है, जिससे कि ये पाउडर बन जाए। ये मैंने चॉकलेट सिरप लिया है, जिसे चॉकलेट सॉस भी बोलते हैं। ये ईज़िली मार्केट में आपको मिल जाएगी। अब हम थोड़ा थोड़ा चॉकलेट सिरप इसमें डालेंगे और इसका एक डो रेडी करेंगे। तो पहले हम दो तीन चम्मच ही डालेंगे, जितनी हमें ज़रूरत होगी उसके हिसाब से थोड़ा थोड़ा डाल कर हम इसका डो रेडी कर लेंगे। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे full cream one tablespoon milk और इसको भी मिक्स कर देंगे। अब हम इसे हम हाथ से करेंगे। हम थोड़ा सा और डाल देते हैं चॉकलेट सिरप और इसको हाथ से हम गूंदेंगे, एक डो रेडी करेंगे। तो हाथ से मिक्स करते हुए इसका हम एक डो रेडी कर लेंगे। डो हमारा रेडी हो चुका है। ये हमारा चॉकलेट सिरप बच गया है। ये मैंने वन टेबलस्पून काजू लिए हैं, जिनको मैंने दरदरा कूट लिया है। पूरा पाउडर नहीं करना, हल्का सा दरदरा छोड़ देना है। अब हम लेंगे मोदक मोल्ड। ये देखिए, ये हमारा मोदक मोल्ड है। अब हम इसको बंद कर देंगे और बंद करके इसमें हम थोड़ा सा अपना काजू का ये डालेंगे, काजू डालेंगे। अब ये जो हमने मिक्सचर रेडी किया है, इसको हम इससे फिल करेंगे अच्छे से। तो हमें सेंटर में खाली छोड़ना है, साइडों में इसको अच्छे से प्रेस करते हुए हमें फिल करना है, क्योंकि हम chocolate lava modak बना रहे हैं तो हमें सेंटर में लावा भरना है, चॉकलेट सिरप भरना है। ये देखिए हमारा ये अच्छे से हमने कर लिया है, सेंटर में हमारा स्पेस खाली है। अब इसमें हम डालेंगे अपना चॉकलेट सिरप। हमें इसको पूरा ऊपर तक नहीं भरना, थोड़ा सा हमें खाली छोड़ना है, जिससे कि हम ऊपर से भी इसको अच्छे से कवर कर सकें, जिससे कि हमारा लावा जो है लीक ना करे, चॉकलेट बाहर ना निकले। ये देखिए हमने इसको अच्छे से प्रेस करते हुए अच्छे से सील कर दिया है। अब हमारा बिल्कुल भी चॉकलेट सिरप बाहर नहीं निकलेगा। ये देखिए अब हम इसको धीरे से खोलेंगे और मोदक बाहर निकालेंगे। ये लीजिए हमारा एक मोदक रेडी है। इसी टाइप से हम बाकी मोदक भी बनाते हैं। देखिए कितना अच्छा बना है।
तो हम ऐसे ही दोबारा से हम थोड़ा सा काजू डालेंगे और ऐसे ही मोल्ड में अच्छे से सेट करेंगे और सेंटर में हम खाली छोड़ेंगे, जिसमें हम चॉकलेट सिरप डालेंगे। मैंने इसमें चीनी का यूज़ नहीं किया है क्योंकि हमारा बिस्किट भी मीठा होता है और चॉकलेट सिरप भी मीठा होता है। अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप इसमें एक चम्मच पिसी हुई चीनी डाल सकते हैं। पहले पर इसको टेस्ट कर लें, उसके बाद ही चीनी डालें। ये देखिए, ये हमारा दूसरा भी बन गया है। इसी टाइप से हम बाकी भी बना लेंगे। ये लीजिए, हमारे सारे मोदक बनकर रेडी हैं। कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। जो हमने इसके ऊपर काजू लगाया है उससे हमारे मोदक और भी ज़्यादा देखने में अच्छे लग रहे हैं और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब हम इन्हें फ्रिज में पाँच सात मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देते हैं। ये लीजिए, गणपति जी के पसंदीदा मोदक तैयार है, बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल में। Chocolate lava modak जो बहुत ही टेस्टी लगते हैं, ऊपर से है सॉफ्ट और अंदर से है मेल्टी। में घुल जाने वाले मोदक है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और इन्हें बनाना भी बहुत आसान है। एक बार इन मोदक को ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। ये आपको ये रेसिपी कैसी लगी? अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर दोस्तों आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you for watching my video. Bye bye, फिर मिलेंगे और नई रेसिपियों के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।